नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे इस वीक में जितने भी सारे मैंने यूनिवर्सिटी का जो phd notification के बारे में मैंने डिस्कस किया था उसका एक स्मॉल समरी मैं आपको दूंगा ताकि आपको याद रहे कौन सा यूनिवर्सिटी में कब लास्ट डेट है एप्लीकेशन का। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो, first university institute of infrastructure technology research and management ITRM, यह लास्ट डेट है इलेवेंथ जून 2021। ये लोकेटेड है गुजरात में, ठीक है। और यहाँ आप पार्ट टाइम फुल टाइम में सारे के सारे आप phd यहाँ कर सकते हो। और सब्जेक्ट जैसे है कि इंजीनियरिंग में सारे के सारे सब्जेक्ट, साइंस में सारे के सारे subject and arts and humanities में सारे के सारे सब्जेक्ट में आप यहाँ phd कर सकते हो। और यहाँ आपको स्टाइपेंड भी मिल जाएगा। Then next दो नंबर पे आता है Indian Institute of Information Technology Design and Manufacturing IITDM। ये आपका लोकेटेड है तमिलनाडु कांचीपुरम में, ठीक है। और इसका जो लास्ट डेट है ये सेवनटीन जून 2021। और यहाँ आप जितने भी सारे जो इंजीनियरिंग सब्जेक्ट है उसके साथ साथ साइंस का सब्जेक्ट है एंड ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट में आप यहाँ phd कर सकते हो और यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा। Then Noida international university, और ये से जैसे सबको पता है ये नोएडा में है और इसका जो लास्ट डेट है ये है थर्टीथ जून 2021, ठीक है। और यहाँ आप बहुत सारे सब्जेक्ट में जैसे कि इंजीनियरिंग सब्जेक्ट हो गया, साइंस का हो गया, then arts का हो गया, then management का हो गया, देन हमारा जो नर्सिंग एंड हॉस्पिटल सेक्टर का जो है इसमें हो गया, बाकी मासकम का हो गया, लॉ, ये सारे के सारे सब्जेक्ट पे आप यहाँ phd कर सकते हो। और जो लास्ट डेट है ये थर्टीथ जून 2021 है। ठीक इसी प्रकार Indian Institute of Space Science and Technology, जो भी स्पेस सेक्टर में स्पेसिफिकली रिसर्च करना चाहते हैं वो यहाँ रिसर्च कर सकता है। आ, ये एक्चुअली लोकेटेड है तिरुवनंतपुरम, केरला, केरला में तिरुवनंतपुरम में ये लोकेटेड है। और यहाँ आप बेसिकली जो सब्जेक्ट है जैसे कि इंजीनियरिंग एंड साइंस के जितने भी सारे सब्जेक्ट है, ठीक है, बेसिकली ये सारे के सारे जो रिलेटेड है मीन्स स्पेस साइंस का जो भी सब्जेक्ट है यहाँ आप कर सकते हो रिसर्च। और यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा, ये जैसे कि आपका मीन्स thirty one thousand first two years, then उसके बाद thirty five thousand next two years में आपको मिल जाएगा, ठीक है। Then ये है रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो हमारा डॉक्टर सी वी रमन ने इसको बनाया था। ये इसका जो लोकेशन है ये बेंगलोर में है, ठीक है। और इसका जो लास्ट डेट है ये फोर्टीन जून 2021 है, ठीक है। और यहाँ आप जितने भी सारे टॉप लेवल का जो साइंस होता है, मीन्स जैसे कि हमारा स्पेस साइंस हो गया, then हमारा जो थियोरिटिकल फिजिक्स हो गया, then हमारा क्वांटम फिजिक्स हो गया, ठीक है, then हमारा जो लाइट मेथड का साइंस हो गया, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप यहाँ phd कर सकते हो। और यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा वही थर्टी वन और थर्टी फाइव थाउजेंड का, ठीक है। ठीक है, इसी प्रकार Indian Association for the Cultivation of Science, ये आई एस सी एस, ये लोकेटेड है आपका कोलकाता में, ठीक है। और ये एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है। यहाँ हमारे इंडिया में जितने भी सारे टॉप लेवल का जो रिसर्च किया जाता है पूरा डीप लेवल पे, जितने भी सारे मीन्स physics, chemistry, mathematics, biology में, तो यहाँ ये किया जाता है, ठीक है। और ये एक डी नोवो ये एक इंस्टीट्यूट है, ठीक है, जो सिर्फ बनाया गया है रिसर्च के लिए। और इसका जो लास्ट डेट है ये है इलेवेंथ जून 2021, ठीक है। और यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा, सारे के सारे थर्टी वन थाउजेंड से लेकर थर्टी फाइव थाउजेंड का स्टाइपेंड आपको मिल जाएगा। मगर इसका थोड़ा सिलेक्शन प्रोसीजर थोड़ा डिफ़िकल्ट है, क्योंकि ये बहुत टॉप लेवल का यूनिवर्सिटी है। इसका एज लिमिट भी ट्वेंटी एट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इस यहाँ एडमिशन के लिए आपको नेट या सॉरी नेट नहीं मीन्स जे आर एफ होना चाहिए, जे आर एफ और गेट के थ्रू में ही ये लेता है, ठीक है। और उसके बाद Anant national university, Anant national university ये अहमदाबाद में है। और ये बेसिकली जो हमारा आर्किटेक्चर है, आर्किटेक्चर डिज़ाइन के लिए ये फेमस है। जो आर्किटेक्चर डिज़ाइन के लिए phd करना चाहता है आर्किटेक्चर और डिज़ाइन में, तो ये यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकता है। इसका जो लास्ट डेट है ये है twenty seventh June twenty twenty one. Then Calcutta university, Calcutta university के जैसे मैंने बताया था, यहाँ सिर्फ मैथ के लिए अभी ओपनिंग आया है, मैथ सब्जेक्ट के लिए। इसका जो लास्ट डेट है ये ट्वेंटी जून 2021, ठीक है। इसके बाद national institute of foundry and forge technology N I F F T, ये फाउंड्री एंड फोर्क के लिए इंडिया में सबसे बेस्ट यूनिवर्सिटी है, इंस्टीट्यूट है। यहाँ कोई इस रिलेटेड यदि कोई रिसर्च करना चाहते हैं तो यहाँ जा सकता है। इसका जो लास्ट डेट है ये थर्टी जुलाई 2021 है और ये रांची में है, ठीक है। इसका जो लोकेशन है ये है रांची में। और यहाँ फिजिक्स और साइंस के ऊपर यहाँ रिसर्च किया जाता है। और बेसिकली जो फोर्क और फाउंड्री में रिसर्च करना चाहते हैं यहाँ वो जा सकते हैं। और बाकी यहाँ साइंस एंड इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में, ठीक है। और इसके साथ साथ आ, आगे आपका Dhirubhai Ambani institute of information and communication technology, बहुत सारे लोग इसको धीरूभाई अंबानी यूनिवर्सिटी भी बोलते हैं। तो ये लोकेटेड है अहमदाबाद में और यहाँ जो लास्ट डेट है ये है twenty eighth June twenty twenty one. यहाँ आप जैसे कि सब्जेक्ट, बहुत सारे सब्जेक्ट में आप यहाँ कर सकते हो, जैसे कि इंजीनियरिंग हो गया, देन साइंस हो गया, ह्यूमैनिटीज़ हो गया, देन आर्ट्स, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप कर सकते हो। यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा twenty five thousand first two years, then उसके बाद आपको thirty thousand next two years में आपको मिल जाएगा स्टाइपेंड। देन आपका आ गया Veltech deemed university, Veltech deemed university आपको मिल जाएगा चेन्नई में, ठीक है। इसका जो लास्ट डेट है ट्वेंटी जून 2021। यहाँ आप सब्जेक्ट जैसे कि हो गया engineering, then science, देन आपको मिल जाएगा ह्यूमैनिटीज़, देन आपका लॉ, देन मैनेजमेंट, ठीक है, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आपको मिल जाएगा phd करने के लिए। और यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक हर महीने, ठीक है। श्री गुरु राम राय यूनिवर्सिटी ये आपका लोकेटेड है देहरादून में, जो उत्तराखंड में है। इसका जो लास्ट डेट है थर्टीथ जून 2021 है। और यहाँ आपको सारे के सारे सब्जेक्ट में, जैसे कि साइंस में जितने भी सारे सब्जेक्ट है, आर्ट्स में जितने भी सारे सब्जेक्ट है, कॉमर्स में जितने भी सारे सब्जेक्ट है, एग्रीकल्चर में जितने भी सारे सब्जेक्ट है, और इसके अलावा आपका जो ह्यूमैनिटीज़ में जितने भी सारे सब्जेक्ट है, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप यहाँ कर सकते हो। हेल्थ साइंस में जितने भी सारे सब्जेक्ट है, ठीक है, यहाँ आप phd कर सकते हो। Then triple I T Allahabad, triple I T Allahabad में आपको मिल जाएगा आ, जितने भी सारे हमारा जो electronics, electronics related and computer science, electronics communication, यहाँ जो मिलेगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में आप यदि phd करना चाहते हो तो आप यहाँ जा सकते हो और यहाँ भी आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा। और ये लोकेटेड है इलाहाबाद में। तो ये था टोटल थर्टीन यूनिवर्सिटी। तो जो भी यहाँ phd करना चाहते हो, लास्ट डेट मैंने बता दिया और कौन कौन सा सब्जेक्ट में आप phd कर सकते हो यहाँ मैंने बता दिया। और जितने भी सारे जो यूनिवर्सिटीज़ है, ये सारे के सारे यूनिवर्सिटी में आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा। आजकल ऐसा नहीं है कि कोई भी यूनिवर्सिटी स्टाइपेंड नहीं देता, आजकल मोर देन 95% यूनिवर्सिटी में आप यदि phd करोगे आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा। कोई एक दो होगा जो स्टाइपेंड नहीं देता होगा, और यदि वो स्टाइपेंड नहीं देगा तो आपका वो ट्यूशन फी, आपका जो हॉस्टल फी, ये सब आपको नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो मोर देन 95% का आपका जो यूनिवर्सिटी है ये स्टाइपेंड देता है, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो या नेशनल लेवल हो, स्टेट लेवल हो, डीम्ड यूनिवर्सिटी हो, कोई भी हो, ये आपको स्टाइपेंड मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था डिटेल्स। बाकी आप इसका एक स्नैपशॉट भी ले सकते हो यदि आप किसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ लास्ट डेट मेंशन किया गया है। तो ये था details. Thank you, all the best. जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल ये फुल्ली डेडिकेटेड है टीचर्स के लिए। जो भी एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, associate professor बनना चाहते हैं उनके लिए ये फुल्ली डेडिकेटेड है। यहाँ हम टीचर से रिलेटेड बहुत सारे studies, competitive exam and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, और नीचे जो हमारा सोशल मीडिया साइट दिया गया है इसमें आप फॉलो कीजिए, तो जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Thank you, all the best.